TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, आप देख रहे हैं prime tv और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। वक्त हो चुका है खबर का। मैनपुरी और रामपुर की खाली हुई सीटों पर उपचुनाव की तारीखों का ऐलान हुआ है। बता दें कि सपा संरक्षण मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद खाली हुई मैनपुरी लोकसभा सीट पर चुनाव का ऐलान किया गया है। इसके अलावा आजम खान की सदस्यता रद्द होने के बाद रामपुर विधानसभा सीट पर चुनाव का ऐलान हुआ है। 5 दिसंबर को वोटिंग और 8 दिसंबर को रिजल्ट आएगा। चुनाव आयोग ने यूपी में उपचुनाव की तारीखों का ऐलान किया है। बता दें कि उपचुनाव की तारीखों का ऐलान किया गया है। मैनपुरी और रामपुर की खाली हुई सीटों पर उपचुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया गया है। बता दें आपको कि मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद उनकी लोकसभा सांसद की सीट खाली हो गई थी, जिसको लेकर तारीखों का ऐलान किया गया है। वहीं आजम खां की सदस्यता रद्द होने के बाद रामपुर विधानसभा की सीट खाली हुई है, उसको भी लेकर तारीख का ऐलान कर दिया गया है। बता दें कि 5 दिसंबर को वोटिंग और 8 दिसंबर को रिजल्ट आएगा। चुनाव आयोग ने यूपी में उपचुनाव की तारीखों का ऐलान किया है। रामपुर और मैनपुरी की सीट खाली हो जाने के बाद यूपी में अलग अलग जगहों पर भी कई जगह सीट खाली हुई है, जिसको लेकर चुनाव आयोग ने उपचुनाव की तारीखों का ऐलान किया है। और इस खबर पे अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता विभांशु हमारे साथ जुड़ेंगे। विभांशु, मैनपुरी और रामपुर की सीटों की तारीखों का ऐलान कर दिया गया है, जहां की ये सीटें दोनों अभी खाली हुई हैं।
जी नंदनी, आपको बताया कि समाजवादी पार्टी के संरक्षक मुलायम सिंह की देहांत के बाद उनकी लोकसभा सीट मैनपुरी खाली हुई थी। साथ ही साथ अगर बात करें तो हाल फिलहाल में आपको बताएं कि समाजवादी पार्टी के विधायक आजम खान को एमपी एमएलए कोर्ट की तरफ से 3 साल की सज़ा सुनाए जाने पर उनकी सदस्यता रद्द हो गई। तो उत्तर प्रदेश के एक लोकसभा सीट और एक विधानसभा सीट, जो कि अगर बात करें तो समाजवादी पार्टी की सीट थी, दोनों पर समाजवादी पार्टी के नेता जो है कहीं ना कहीं देखा जाए तो उस पर जीते थे और उनकी पैतृक सीट है। इन दोनों सीटों पर अब चुनाव आयोग की तरफ से अब उपचुनाव की तिथियों का ऐलान हो चुका है। 5 दिसंबर को इन दोनों सीटों पर मतदान होगा और 8 को नतीजे आएंगे। आपको बताएं, पहले अगर बात करें मैनपुरी लोकसभा सीट की, तो अगर बात करें मैनपुरी लोकसभा सीट की तो मुलायम सिंह की वो विरासत की सीट है, परंपरागत सीट है। और देखने वाली बात ये होगी कि उनकी विरासत को कौन संभालते हुए नजर आएगा। और कहीं ना कहीं अगर बात की जाए तो जब से राजनीति में सक्रिय हुए मुलायम सिंह, उनकी कर्म भूमि रही है मैनपुरी। साथ ही साथ 1967 से लगातार वो मैनपुरी के एरिया से लगातार वो लोगों के चहेते रहे हैं। अब देखने वाली बात ये होगी कि वहां से समाजवादी पार्टी का उम्मीदवार कौन होगा। अगर बात करें तो जहां एक तरफ बात किया जा रहा है कि समाजवादी पार्टी से वहां तेज प्रताप यादव को भी उतारा जा सकता है, साथ ही साथ डिम्पल यादव की भी बातें चल रही हैं कि वो भी उम्मीदवार हो सकती है।
देखा जाए
और अगर बात की जाए तो शिवपाल यादव यानी कि मुलायम सिंह के भाई शिवपाल यादव प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, वो अपनी इच्छा जाहिर कर चुके हैं कि अगर पार्टी मौका देगी तो वो मुलायम सिंह की विरासत संभालते हुए नजर आएंगे।
जी
अब देखने वाली बात ये होगी कि भारतीय जनता पार्टी इस सीट पर किसको उम्मीदवार बनाती है।
बनाती
और अगर बात करें राजनीतिक गलियारों में तो राजनीतिक गलियारों में अपर्णा यादव का नाम सबसे ऊपर चल रहा है। और नंदनी अगर चले रामपुर तो रामपुर के अंदर से आजम खान लगातार विधायक चुनते हुए आए हैं। अब उपचुनाव हो रहा है और जो सियासत में देखें तो रामपुर से माना ये जा रहा है और सियासी गलियारों में हलचल है कि इस बार कोई हिंदू कैंडिडेट रामपुर के इस सीट से उतर सकता है समाजवादी पार्टी से। वो आने वाले दिनों में जल्द ही दोनों सीटों को लेकर सभी राजनीतिक दलों के उम्मीदवारों की घोषणा हो जाएगी और 8 दिसंबर के साफ हो जाएगा कि कौन रामपुर का नया विधायक होगा और मैनपुरी का नया सांसद।
देखा जाए विभांशु, तो जिस तरीके से आपने बताया कि सपा वहां मैनपुरी से तेज प्रताप यादव को उतारेगी, तो क्या लगता है कि किस तरीके से ये चुनौतीपूर्ण रहेगा कि दोनों सपा की सीटों को बचाना, सपा के लिए दोनों अपनी सीटों को बचाना किस तरीके से चुनौतीपूर्ण रहेगा ये?
जी अगर बात करें तो ये दोनों सीट समाजवादी पार्टी के जो दोनों नेता रहे हैं उनकी परंपरागत सीट है और देखा जाए तो लगातार अगर देखें तो रिकॉर्ड तोड़ समाजवादी पार्टी इन दोनों सीटों पर जीतते हुए नजर आई है। अगर बात की जाए तो मैनपुरी की जो मुलायम सिंह की विरासत है उसको कौन संभालेगा वो आने वाले दिनों में साफ होगा। मगर कहीं ना कहीं देखने वाली बात ये भी होगी कि जो मुलायम सिंह यादव को मैनपुरी की जनता प्यार देती थी वो क्या उनकी विरासत को संभालने वालों को देगी। और अगर बात करें तो इस बार कहीं ना कहीं देखा जाए तो मुलायम सिंह की सीट पर कई उम्मीदवार ने अपने ताल ठोक रहे हैं। बात की जाए तो सबसे पहले उनके भाई शिवपाल यादव उस सीट से लड़ने की इच्छा जाहिर कर चुके हैं और उनकी तरफ से कहा गया है कि अगर पार्टी मौका देगी तो वो जरूर चुनाव लड़ेंगे। अगर अब दूसरी तरफ अगर बात की जाए तो लालू प्रसाद यादव के दामाद तेज प्रताप यादव की भी बातें चल रही हैं कि वो भी वहां से चुनाव लड़ सकते हैं।
और मुलायम सिंह के अगर आखिरी दिनों में बेहद करीबी रहे उनके भतीजे धर्मेंद्र यादव की भी बातें चल रही है, जो हाल में जब आजमगढ़ में उपचुनाव हुए थे वहां से वो उम्मीदवार थे, उनकी भी बातें चल रही हैं। और कहा यह भी जा रहा है कि वहां से अपने ससुर की विरासत को संभालते हुए डिंपल यादव नजर आएंगी। ये अब जल्द ही साफ हो जाएगा। अभी अगर बात करें तो आज चुनाव को लेकर नियमावली आई है। नियमावली के बाद अब देखने वाली बात होगी कि रामपुर से मैनपुरी से कौन मुलायम सिंह की विरासत संभालता है। मगर बात करें अगर रामपुर की, तो रामपुर के अंदर में लगातार रिकॉर्ड मतों से आजम खान जीतते हुए नजर आए हैं। और माना यह जा रहा है कि इस बार जब विधानसभा का चुनाव होगा, उपचुनाव होगा, तो इसमें सियासी गलियारों में ये चर्चा है कि इस बार कहीं ना कहीं जो कोई हिंदू कैंडिडेट रामपुर से अपना किस्मत आजमा सकता है। वो समाजवादी पार्टी का विषय है, वो किसे टिकट देगी, मगर सियासी गलियारों में कहीं ना कहीं हलचल तेज हो चुकी है। अगर बात की जाए विधायक जो भी होगा वो समाजवादी पार्टी के आजम खान के दिशा निर्देश और उनके जो तमाम उनके किए गए काम हैं उसको देख के ही आगे वो जनता के बीच जाएगा और समर्थन मांगेगा। और कहीं ना कहीं देखा जाए तो ये रामपुर आजम खान का गढ़ है और आजम खान की वहाँ एक अलग पैठ है। साथ ही साथ अगर बात करें तो मुस्लिम मतदाताओं की संख्या वहाँ भारी मात्रा में है। तो देखने वाली बात ये होगी कि अगर कोई हिंदू कैंडिडेट समाजवादी पार्टी का होता है तो क्या वहाँ किसी अन्य दल का मुस्लिम कैंडिडेट होता है, तो क्या इससे वोटों का पोलराइजेशन होता है और क्या ये जो परंपरागत दोनों सीटें हैं इस पर कैसा मुकाबला है। मगर अभी कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी के लिए दोनों सीटें कहीं ना कहीं उन्हें वापस जाते हुए दिख रही है, क्योंकि अगर इतिहास के पन्नों को हम पलट के देखें नंदनी, तो लगातार यहाँ से समाजवादी पार्टी विजय होते आई है।
जी जी विभांशु, आपने जिस तरीके से बताया कि अब वहां से भाजपा अपर्णा यादव को उतार सकती है, इसके बाद सपा अपना कैंडिडेट उतारेगी, तो क्या लगता है एक बार फिर से परिवार के बीच कलह और बढ़ेगा?
जी बिल्कुल, अगर बात की जाए तो राजनीति में कहीं ना कहीं देखें तो तमाम ऐसे उदाहरण हैं, चाहे बात की जाए गांधी परिवार से अलग होकर मेनका गांधी, चाहे बात की जाए तो आपने देखा कि ज्योतिरादित्य सिंधिया अपने जो राजमाता थी उनसे अलग होकर वो कांग्रेस का दामन थामे थे और राजमाता भारतीय जनता पार्टी की सदस्य हुआ करती थी। वहीं अगर बात की जाए तो आप समाजवादी पार्टी में अब आप ये देखते हुए नजर आ रहा है कि एक धड़ा जो है, एक परिवार का हिस्सा भाजपा में है और एक समाजवादी पार्टी में है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो इससे राजनीतिक कलह पैदा होगी, बल्कि जो चीज़ें हैं, जो परिवार की चीज़ें हैं वो अभी सामने नहीं आती हैं। वो समाजवादी पार्टी अपने परिवार की चीज़ें अपने परिवार के अंदर में ही रखती है। तो देखने वाली बात ये होती है कि अगर जो समाजवादी पार्टी की तरफ से किसी परिवार के व्यक्ति को टिकट दिया जाता है और अपर्णा यादव अगर जो सपोज वहां से चुनाव लड़ती हैं तो उनको कितना समर्थन मिलता है, क्योंकि देखा जाए तो मुलायम सिंह कभी खुलकर कभी किसी का विरोध नहीं किए हैं। सबकी परिवार के हर एक व्यक्ति, चाहे शिवपाल यादव हो, चाहे अपर्णा यादव हो, चाहे वो कोई व्यक्ति हो, सबको एक समान वो राजनीति के ककहरे को सिखाते रहे हैं, राजनीति का गुरु मंत्र देते रहे हैं।
जी
अब देखने वाली बात ये होगी कि इस बार के जो लोकसभा का उपचुनाव है मैनपुरी का, उसमें राजनीतिक दल दो, यानी अगर देखा जाए तो प्रमुखता से भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी वहां से चुनाव में आएगी, अपने प्रत्याशियों को मैदान में उतारेगी। तो अब जल्द ही जो ऐसी प्रत्याशियों का नाम का ऐलान के बाद ये कहना साफ होगा कि वो कौन वहां से उम्मीदवार होगा। मगर कहीं ना कहीं देखा जाए तो इससे सियासी हलचल तेज हो जाएगी अगर एक परिवार के दोनों लोग को उतारा जाता है।
विभांशु हमारे साथ संवाददाता मैनपुरी से हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनसे जानकारी ले लेते हैं।
जी
अमरजीत, देखा जाए तो मैनपुरी सीटों का चुनाव का तारीखों का ऐलान हो चुका है, इसको लेकर और क्या कुछ वहां से अपडेट आ रही है?
को लेकर ऐलान होगा, 5 दिसंबर चुनाव होना क्लियर हो गया है। यहाँ अगर मैनपुरी अगर बात की जाए तो मैनपुरी में यहाँ पे हमें सपा का ही पाला, सपा के पाले में ही सीट जाती है। मुलायम सिंह के निधन होने के बाद ये सीट रिक्त हुई। इस पर मुलायम सिंह के पोते तेज प्रताप को यहाँ पे उतारा गया है। एक 2014 में एक बार इन्हें यहाँ पे उतारा गया, जब मुलायम सिंह ने चुनाव आजम से लड़ा था तब इन्होंने यहाँ से जीत हासिल की थी।
विभांशु, देखा जाए तो रामपुर की सीटों पे जिस तरीके से अभी आजम खां की सदस्यता रद्द हुई है, तो क्या लगता है कि सपा इस बार किस कैंडिडेट को वहां पर ज्यादा उतार सकती है, किस पे दाव अपना लगाएगी, क्योंकि 2024 का लोकसभा चुनाव भी नजदीक ही आ रहा है।
नंदिनी, तो इस सीट पर आजम खान की अगर देखें तो लगातार वो विजय होते रहे हैं और लगातार वो समाजवादी पार्टी के लिए वहां से अपना जो उनका समाजवादी पार्टी का विश्वास था उसको जीतते हुए नजर आए हैं। अगर बात की जाए तो आजम खान की MP MLA court की तरफ से 3 साल की जो सज़ा सुनाई गई है अभद्र टिप्पणी को लेकर, उसके बाद उनकी सदस्यता रद्द हुई है। तो इसको लेकर अब कहीं ना कहीं माना ये जा रहा है कि उनके क्षेत्र में जो आम जनमानस है वो आजम खान के प्रति अभी अगर देखें तो उनको लेकर कहीं ना कहीं इस बार वो परेशान रहे, इसका क्षेत्र में विरोध में भी हुआ है। अब देखने वाली बात ये होगी कि अभी अगर देखें तो सियासत को तो इस बार अटकलें लगाई जा रही हैं कि रामपुर से कोई हिंदू कैंडिडेट वहां से उम्मीदवार हो सकता है। आजम खान की अगर बात करें तो 1976 से लगातार वो राजनीति में सक्रिय रहे हैं और अगर बात करें तो रामपुर से वो जब 2022 में चुनाव हुए तो 55,441 वोटों से वहां से वो विजेता हुए थे। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो एक भारी मार्जिन के साथ वहां समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार जीतते आए हैं। तो देखने वाली बात ये होगी कि जहां अभी अगर हाल फिलहाल में आपने देखा कि आजमगढ़ में और रामपुर में लोकसभा के चुनाव हुए और दोनों समाजवादी पार्टी की परंपरागत सीट थी, मगर दोनों सीटें कहीं ना कहीं देखा जाए तो आजमगढ़ से दिनेश लाल उर्फ निरहुआ ने जीती और वहीं अगर बात की जाए तो रामपुर से लोकसभा सीट से भी भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार ने जीत हासिल की थी। तो अब देखने वाली बात ये होगी कि क्या इस बार के जो दोनों उपचुनाव हैं, रामपुर के विधानसभा चुनाव और मैनपुरी के लोकसभा चुनाव, इन दोनों सीटों पर कितनी चुनौती भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार दे सकते हैं, क्योंकि ये भी दोनों सीटें जो समाजवादी पार्टी की परंपरागत सीट है और माना ये जाता है कि वहाँ समाजवादी पार्टी की जो सियासत है वो मजबूत है। और बात की जाए तो 27 महीने जेल काटने के बाद आजम खान जब बाहर आए तो माना आपने देखा कि रामपुर की जनता उनको फूल मालों से स्वागत की थी और कहीं ना कहीं जेल में रहकर रामपुर से वो विधायक बने थे और 55,000 वोटों से उनकी जीत हुई थी। तो कहीं ना कहीं इस बात भी देखने वाली बात होगी कि रामपुर की जनता किस पर विश्वास जताती है, क्योंकि सालों के बाद पहली दफ़ा ये है कि रामपुर के अंदर में आजम खान के बगैर चुनाव होगा। और देखने वाली बात ये भी होगी कि जो भी उम्मीदवार होता है क्या उनके समर्थन में आजम खान वोट मांगते हुए नजर आएंगे, क्योंकि अगर बात करें फिलहाल में तो आजम खान की तबीयत नाजुक रह रही है और जो जहां भी वो जा रहे हैं, चाहे कोर्ट जाएं वहाँ, चाहे मुलायम सिंह की अंत्येष्टि में जाएं, हर एक जगह वो व्हीलचेयर पे गए हैं। तो देखने वाली बात ये होगी कि उनके राजनीति को, विरासत को उनके पुत्र अब्दुल्ला आजम संभाल रहे हैं, तो अपने पिता की परंपरागत सीट पर समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार के लिए कितनी मजबूती के साथ उनका समर्थन मांगते हुए नजर आएंगे, ये आने वाला समय बताएगा। और जल्द ही जो उम्मीदवारों की लिस्ट है रामपुर और मैनपुरी के विधानसभा और लोकसभा सीट पर जल्द ही उसके उम्मीदवारों की सभी राजनीतिक दलों के प्रत्याशियों की घोषणा हो जाएगी। 5 तारीख को मतदान होगा, 5 दिसंबर को मतदान होगा और 8 दिसंबर को नतीजे आएंगे और नतीजों के बाद ये कहना साफ होगा कि किसके ऊँट किस करवट बैठी। जी।
तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका विभांशु।
राजधानी लखनऊ में डेंगू का प्रकोप थमने का नाम ही नहीं ले रहा है। लखनऊ के शहरी क्षेत्रों में डेंगू का प्रकोप बहुत ही ज्यादा बढ़ गया है। आज डेंगू के 39 नए संक्रमित मिले। वहीं सुल्तानपुर में भी डेंगू के प्रकोप बढ़ते ही जा रहे हैं। मुख्य विकास अधिकारी ने जिला अस्पताल में औचक निरीक्षण किया। इस दौरान अस्पताल में स्वास्थ्य सुविधाओं, साफ सफाई, छिड़काव, प्लेटलेट्स की उपलब्धता सहित तमाम चीजों का निरीक्षण किया। प्रदेश में लगातार डेंगू के मरीजों की संख्या बढ़ने से लोगों की परेशानी और ज्यादा बढ़ गई है। आपको बता दें कि लगातार प्रदेश में डेंगू के मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है। अस्पतालों में लोग इसको लेकर परेशान हो रहे हैं, प्लेटलेट्स को लेकर, साफ सफाई को लेकर, और डीएम और प्रशासन की तरफ से औचक निरीक्षण भी किया जा रहा है। बता दें कि लगातार डेंगू के मरीजों की संख्या बढ़ती ही जा रही है। इस खबर पे अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता लखनऊ से विवेक हमारे साथ जुड़ेंगे और सुल्तानपुर से आशुतोष हमारे साथ जुड़ेंगे। विवेक, देखा जाए तो राजधानी में लगातार डेंगू के प्रकोप बढ़ रहे हैं, थमने का नाम नहीं ले रहा है क्योंकि लगातार ही डेंगू की मरीजों की संख्या बढ़ रही है, घटने का नाम नहीं ले रही है।
जी नंदिनी, देखा जाए तो पूरा उत्तर प्रदेश इस समय डेंगू से कराह रहा है। और अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ की, तो यहाँ पे पिछले दो दिनों में ही 79 मरीज जो है डेंगू से संक्रमित मिले हुए हैं। और कल एक मौत की पुष्टि भी लखनऊ में की गई, जहाँ एक संक्रमित की जो है डेंगू से मौत भी हो गई, जो कि आसियाना का रहने वाला था। अगर बात की जाए पिछले कुछ दिनों में तो ये मामले और भी ज़्यादा बढ़ के आए हैं। पिछले 20 दिनों के बाद ऐसा हुआ है कि मामला जो है 35 से ज़्यादा मिलने लगे हैं। कल जो है 39 मरीज मिले, उसके एक दिन पहले 40 मरीज लखनऊ में मिले। और सबसे बड़ी बात नंदिनी इसमें यह है कि ये सारे जो मरीज मिल रहे हैं उसमें अगर बात की जाए तो आधे से अधिक मरीज जो है वो शहरी क्षेत्रों से आ रहे हैं। जो इलाका नगर निगम के अंदर आता है वहाँ से वो मरीज आ रहे हैं। तो एक बहुत बड़ा सवाल जो है नगर निगम पे भी उठता है कि वो किस तरीके से जो है लापरवाही दिखा रही है एंटी लार्वा के छिड़काव को लेकर, साफ सफाई को लेकर और फॉगिंग को लेकर किस तरह से जो है लापरवाहियाँ सामने आ रही है, जिसकी वजह से संक्रमितों की संख्या जो है पूरे प्रदेश के अलावा लखनऊ जो राजधानी है प्रदेश की वहाँ भी बढ़ती चली जा रही है। नंदनी
जी, हमारे साथ सुल्तानपुर से आशुतोष हमारे साथ जुड़े हैं। तो आशुतोष, सुल्तानपुर में भी डेंगू के प्रकोप बढ़ते ही जा रहे हैं। मुख्य विकास अधिकारी ने जहां जिले का औचक निरीक्षण किया अस्पताल का, तो क्या कुछ निर्देश दिया?
आपको बता दें, सुल्तानपुर में जिस तरह डेंगू के मरीज लगातार बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, लगातार जो है चाहे प्रशासन हो चाहे अधिकारी हो कोई भी हो, खुद जिला अस्पताल का औसत निरीक्षण कर रहा है, देखभाल कर रहा है और जानकारी भी ले रहा है। यहाँ तक आपको बता दें, जो है निरीक्षण कर रहा था, जो हॉस्पिटल में जो है तमाम तरह की व्यवस्था को लेकर एकदम अच्छे ढंग से।
गए हैं। लेकिन अगर इस पर हम बात करते हैं सबसे पहले साफ सफाई को लेकर, जो लॉकडाउन के दौरान जो साफ सफाई देखने को मिलता था, जो सैनिटाइज पड़ा था और जो चूना डाला जाता था गंदगी को खत्म करने के लिए, वही लेकिन नगर पालिका कुछ ना कुछ लापरवाही इसमें कर रहा है। कोई बड़े मरीजों का इंतजार कर रहा है, लगभग 1000-2000 संख्या में अगर मरीज होंगे तो फिर उसका जो है हम हर वार्डों की हम साफ सफाई भरपूर करवाएंगे, उसमें जो है बीमारी खत्म होगी। ये इस तरह की लापरवाही हो रही है। देखिए हॉस्पिटल और डॉक्टरों की अगर बात करते हैं, डॉक्टरों की तरफ से जो है पूरी मरीजों की जो है सही ढंग से देखभाल की जा रही है, कोई तरह की कमियां नहीं ला रहे हैं।
आशुतोष, बात किया जाए तो देखा जाए तो शहरों में नगर निगम जिस तरीके से आप बता रहे हैं कि साफ सफाई नहीं हो रही, तो वहीं गांव में भी लगातार इस डेंगू के मरीज बढ़ते ही जा रहे हैं।
जी बिल्कुल, आपको बता रहे हैं इसमें बड़े अधिकारी हो कोई भी हो, जिस तरह की जो है इसमें मरीज बढ़ रहा है, चाहे वो नगर पालिका के हो चाहे अधिकारी का हो कोई भी हो, अगर नगर पालिका से अटैच कोई चीज संबंधित चीज है उसको आप सुचारू रूप से उपलब्ध वहां करवाइए, लोगों की बीमारी ना हो, समस्या ना हो। और लोगों की जिस तरह जो है बीमारी होने के बाद डेंगू एक खराब बीमारी है, जिस तरह की बीमारी है मतलब लोगों की कमजोरी एक पैदा कर रही है, ये पैदा जो है कमजोरी जो है लोगों को दूर करनी चाहिए। लोगों की जो आए दिन जो है जान जा रही है, समस्या हो रही है, वो चीज जो है समस्या दूर होनी चाहिए।
विवेक से जान लेते हैं। विवेक, ये देखा जाए तो शासन प्रशासन को अभी कितना सख्त होने की जरूरत है, क्योंकि लगातार डेंगू के मरीज बढ़ते ही जा रहे हैं और ये एक गंभीर समस्या बन रही है धीरे धीरे, क्योंकि देखा जाए तो लगातार डेंगू के मरीज बढ़ते ही जा रहे हैं।
जी नहीं, जैसा कि मैं कह रहा हूं कि इस समय पूरे प्रदेश में ऐसा कोई बड़ा शहर नहीं है जो डेंगू से अछूता रहा हो। उत्तर प्रदेश लगातार ही डेंगू से करा रहा है। राजधानी की बात करें तो 2 दिन में 79 मरीज जो है डेंगू से संक्रमित मरीज मिले हैं, एक की पुष्टि भी हो चुकी है। और शहरी इलाकों का हाल जब इतना बुरा है तो ग्रामीण परिवेश की आप कल्पना कर ही सकती हैं। लेकिन इधर अगर मामले की बात की जाए, जो नए केसेस इधर आ रहा है पिछले 10 दिन की बात की जाए तो वो केसेस शहरी इलाकों के ज़्यादा हैं, जबकि ग्रामीणों क्षेत्र के जो केसेस है वो काफ़ी कम आ रहे हैं। तो इस समय जो है पूरी जो है स्वास्थ्य विभाग से लेकर नगर निगम की ये पूरी जिम्मेदारी बनती है कि इसे एक मिशन के रूप में ले और युद्ध स्तर पर काम करके जो है ये सारी चीज़ें जो है उपलब्ध कराएं। जैसे मान लीजिए कि एंटी लार्वा का छिड़काव हो गया, साफ सफाई की व्यवस्था होगी, फॉगिंग की व्यवस्था हो गई।
जी
लेकिन अभी भी राजधानी में ऐसे कई इलाके हैं जो इन सारी सुविधाओं से वंचित हैं नंदिनी, जिसकी वजह से संक्रमितों की संख्या बढ़ती ही चली जा रही है। तो बहुत बड़ा सवाल जो है नगर निगम और स्वास्थ्य अधिकारियों पर भी उठता है। अगर कल की बात करें तो जो जिलाधिकारी है सूर्यपाल गंगवार, उन्होंने सिविल अस्पताल का भी दौरा किया था, वहां जाके मरीजों का हालचाल लिया था, वहां जाके ये भी देखा था कि वहां पे दवाइयाँ अवेलेबल हैं या नहीं, पर्याप्त मात्रा में वहाँ पे मरीजों को बेड मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। तो शासन प्रशासन सख्त है, लेकिन नगर निगम और स्वास्थ्य विभाग को और भी युद्ध स्तर पर इसे एक मिशन को लेकर चलना होगा, उसके बाद ही डेंगू पे जो इसके संक्रमण पे है वो काबू पाया जा सकेगा।
जी आशुतोष, देखा जाए तो जिस तरीके से शहर में एंटी लार्वा फॉगिंग का छिड़काव करवा दिया जाता है, ग्रामीणों में ऐसी सुविधाएं नहीं पहुंच पाती है वहां तक।
नंदिनी।
बिल्कुल, आपको बता दें, चाहे चुनाव अगर लड़ने की बारी आती है फिर लोग अपना वोट लेने के लिए पहुंच जाते हैं, लेकिन जनता की भविष्य को लेकर जो है कोई नहीं पहुंचता है।
जी
वहाँ चुनाव खत्म हो जाता है, उसका लोग अपनी जीत हासिल कर लेते हैं, फिर अपने कार्यालय में जाके चुपचाप बैठ जाते हैं। या तो बता देंगे लखनऊ में या दिल्ली बता देंगे, कहीं भी बता देंगे, लेकिन कोई इस तरह की अगर बीमारी हो रही है या बीमारी फैल रही है, लोग इस पर जागरूक नहीं हो रहे। लेकिन अगर कुछ लोग की अगर हम बात करते हैं, चाहे डॉक्टर हो या आम आदमी हो या स्कूली लोग हो, इस तरह की चीज को लेकर जो है अपने वार्डों में, अपने मोहल्ले में, अपने गलियों में ये साफ सफाई का ध्यान दे रहे हैं हर हफ्ते को लेकर। लेकिन इसी को देखते हुए कुछ लोग ऐसे हैं जो ध्यान नहीं दे रहे, चाहे वो नगर पालिका हो चाहे नेता क्यों ना हो।
जी देखा जाए तो शासन प्रशासन चाहे जिस तरीके से औचक निरीक्षण कर ले या जितना भी सख्त निर्देश दे रही, लेकिन हकीकत तो अस्पताल में जाने के बाद पता चलता है कि मरीजों की वहां पर क्या हालात हैं।
ये मरीजों के हालात को लेकर हम बता दें, डॉक्टर की तरफ से कोई कमियां नहीं है। डॉक्टर की तरफ से जो डेंगू मरीज की जो भी वहाँ पे आ रहे हैं, टाइमली से उनको केला फ्रूट जो कुछ उनको खाना रहता है वो टाइमली से दे रहे हैं। उन लोग की कोई चीज की कमियां नहीं। यहाँ तक जो है मच्छरदानी की भी व्यवस्था कर दी है। लेकिन डॉक्टरों का देखा हुआ चीज ये नगर पालिका नहीं देख रहा है, जबकि लगातार चैनल हो चाहे प्रिंट हो चाहे इलेक्ट्रॉनिक कोई भी हो, सोशल मीडिया वर्किंग चल रहा है वर्किंग को लेकर, लेकिन फिर भी जो है इस पर नगर पालिका कहीं ना कहीं लापरवाही देखने को मिल रही है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका आशुतोष, बहुत बहुत धन्यवाद आपका विवेक। आगरा में मीट कारोबारी के ठिकानों पर इनकम टैक्स ने छापेमारी की। मीट कारोबारी जुल्फिकार अहमद भुट्टो के घर, ऑफिस और मीट की फैक्ट्री पर इनकम टैक्स ने छापा मारा। बता दें कि पूर्व विधायक जुल्फिकार अहमद भुट्टो की फैक्ट्री के बारे में टीम को टैक्स में हेरफेर की जानकारी मिली थी और HMA group के नाम से मीट का कारोबार चल रहा था। आपको बता दें कि मीट कारोबारी के ठिकानों पर छापेमारी की गई है। जुल्फिकार भुट्टो के घर इनकम टैक्स ने छापा मारा है, ऑफिस और घर पर भी छापा मारा है।
आपको बता दें कि फैक्ट्री पर ऑफिस और मीट की फैक्ट्री पर इनकम टैक्स ने छापा मारा। पूर्व विधायक जुल्फिकार अहमद भुट्टो के घर पर छापेमारी की गई। वहीं टीम को टैक्स टीम में हेरफेर की जानकारी मिलने के बाद जुल्फिकार भुट्टो के घर छापेमारी की गई है। और आगरा से हमारे संवाददाता जीशान हमारे साथ जुड़ेंगे अधिक जानकारी के लिए। जीशान, जुल्फिकार भुट्टो के घर इनकम टैक्स ने छापा मारा, इसको लेकर और क्या कुछ अभी तक जानकारी सामने आ रही है?
देखिए बिल्कुल नंदिनी, मैं आपको बता दूं, ताजनगरी आगरा में बड़े उद्योगपति जुल्फिकार अहमद भुट्टो के निवास पर और उनके कार्यालय पर छापा मारा है। इस वक्त हम मौजूद है, सामने HMQ का ग्रुप है, ऑफिस है ये। यहाँ पर CRPF और इनकम टैक्स के कर्मचारी और अधिकारी अभी उनके ऑफिस पर हैं और उनके जितने भी प्रतिष्ठान हैं सभी जगह छापेमारी की जा रही है। आपको दिखा दें, ये सरकारी जो इनकम टैक्स और CRPF के जवानों की सभी की गाड़ियां यहाँ पर खड़ी हैं और इनके जितने भी प्रतिष्ठान हैं और जितने इनके रिश्तेदार हैं सभी के यहाँ पर एक ही साथ इनकम टैक्स ने रेड मारी है।
जी, बताया जा रहा है कि भुट्टो के फैक्ट्री के बारे में टीम को टैक्स में हेरफेर करने की जानकारी मिली थी, इसको लेकर और क्या कुछ अधिक जानकारी अभी तक सामने आ रही है?
जी बिल्कुल, मैं आपको बता दूं, जुल्फिकार अहमद भुट्टो का मीट का एक बड़ा कारोबार है। इनका आगरा ही नहीं, आगरा से पंजाब में भी एक मीट का बड़ा कारोबार का स्थान है और इनके जितने परिवार के लोग हैं वो भी मीट के कारोबार में है। हालांकि बताया ये जा रहा है, क्योंकि अभी जो ऑफिस में अधिकारियों की छानबीन चल रही है, ना किसी को अंदर जाने की अनुमति है, ना किसी को बाहर आने की अनुमति है। सभी लोगों के फोन स्विच ऑफ कर दिए गए हैं। बताया ये जा रहा है कि इनकम टैक्स के द्वारा जो छापा मारा गया है उसमें टैक्स में हेराफेरी की बात भी बताई जा रही है। कहीं ना कहीं हेराफेरी हुई है, इसलिए तमाम कंप्लेंटें आ रही थी। इसको लेकर आज इनकम टैक्स ने बड़ी संख्या में आकर, सभी अधिकारी आकर उन्होंने छापा मारा है और सभी जितने भी उनके मकान हैं, जितने उनके रिलेशन में जो लोग हैं, सभी के यहाँ पर सुबह 8:30 बजे से ये रेड चल रही है। जी
जी जीशान, आगे क्या लग रहा है और किन किन लोगों पर इन लोगों की कार्रवाई हो सकती है?
जी बिल्कुल, मैं आपको बता दूं, जो HMA एक जो ग्रुप है और एक HMQ group है, हालांकि ये दोनों ही ग्रुप जुल्फिकार अहमद भुट्टो के हैं।
जी
जो जुल्फिकार अहमद भुट्टो बहुजन समाज पार्टी के पूर्व विधायक भी हैं और बहुजन समाज पार्टी के बड़े रसूखदार नेता भी माने जाते हैं। तो कह सकते हैं कि HMA पर अगर छापा पड़ा है तो HMQ जो इनका एक ग्रुप और है उस पर भी छापेमारी चल रही है। हालांकि मैं बता दूं कि आगरा में जितने भी इनके जो रिलेशन में जो टच में है, जो इस तरीके का मीट का कारोबार करते हैं, इनकम टैक्स की छेड़छाड़ की है, जो उन्होंने हेराफेरी की है, तो उस सभी ठिकानों पर इनकम टैक्स की छापेमारी बराबर चल रही है। हालांकि इनकम टैक्स के अधिकारी अभी भी उनके जो निवास हैं उन पर छानबीन कर रहे हैं और ये उनका ऑफिस है जिस वक्त हम यहाँ मौजूद हैं। HMA का जो ऑफिस है वो यहीं पर ही मौजूद है, यहाँ पर भी टीम छापेमारी कर रही है। हालांकि बता दें कि किसी को भी अंदर जाने की अनुमति नहीं दी गई है, जो भी होगा ये बाद में निकल कर आएगा क्या निकला, लेकिन बताया ये जा रहा है कि इनकम टैक्स से छेड़छाड़, टैक्स की जो वसूली होती है उससे छेड़छाड़ का मामला बताया जा रहा है। जी।
जी जिशान, आप नजर बनाए रखिएगा, हम आपसे अपडेट लेते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प। आप देख रहे हैं।